सपना के कीचन में आप सभी कर स्वागत हैं दोस्तों आज मैं आप लोगे के साथ बिना लसुन प्याज वाली आलू परवड की सब्जी रेसिपी लेकर आई हूं देख सकते हैं आप नौरादरी के सीजन चल रहा है फ्रेंड बहुत लोगों के घरों में बिना लसुन प्याज वाले सब्जी बनती है तो चलिए अगर हम उसकी रेसिपी आप सब को बताते हैं देख सकते हैं हमारी सब्जी कितनी अच्छी बनी हुई है एक खाने में उतना ही टेस्टी अला जवाब है अगर मेरे रेसिपी आप सब्सक्राइब पसंद आफ्रेंड तो मेरे चान को लाइ काटका धोली आगवा है दिख सकते हैं हमने सारे सबजीयों को कडाही में डाल दिया हुआ हमें इस अच्छी तरह से चलाते हिए भून है कि सबजी को हमें अच्छी तरह से भूणना है फ्रेंड 보면 जब तक च्षे हमारी सब्चू सब्च आप न होजा में और कलर विष्ट का चेंज न हो जाए सब्जी को हमें भूनने में 4-5 मिट लगेंगे देख सकते हैं हलका हलका हमारे परवल का कलर चेंज हो रहा है लेकिन हमें इसे भी और भूनना है थोड़ी दिर ये सब्जी खाने में भूंती टेस्टी लगती है मसाले के हमने लाशन अधरक दो टमांटर लिया हुआ हम इसका भी बारिक पेष्ट तियार कर लेंगे देख सकते हैं परवर की है अच्छी तरह से भून चुका है तो अब हम इसे इसमें हम उबली हुए आलू को डाल देंगे हमने यहां पर तीन से चाड़ आलू को अबाल कर छिल कर काट लिया हुआ है इसे भी हम इसमें डाल देंगे और साथ में दो से तीन मिनट के लिए हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है दोनों भी एक साथ आप भी इस रेसिपी के एक बाट जरूर ट्राई करें अब कमेंड बस में कमेंड करके बताए रेसिपी आप सबको कैसी लगी दो से तीन मिनट होगा है फ्रेंड आलू अर्स परवर हमारे भूंज के रेडी होगा है देख सकते हैं अब तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं कडाही में हमने फिर से दो चमस तेल डाल दिया है यह पर हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं खड़ा जीरा दो लाल मिर्च दो सतीनी लेची एक दाल चीनी और एक बड़ी लेची लिए है साथ हम इसमें एक तिछ पत्ता डालेंगे इन सारी चिजों को हमें अच्छी तरस चटकने देना है अब हम इसमें पीसे हुए मसालो को डाल देंगे मसालो को हमें अच्छी तरस से दो कर डाल लेना है अब हम इसमें कुछ और भी सुखे मसाले डालेंगे लेकिन इससे पहले हमें मसालो को चलाती हुए अच्छी तरस से मिला लेना है तो चलिए अब हम इसमें कुछ सूखे मसाला राइड करते हैं आधा चमच हल्दी पौडर डालेंगे फ्रेंड साथी हम इसमें एक चमच लाल मीच पौडर डालेंगे इससे कापी अच्छा कलर आगा सब्जी में हमारी और हमें हम पर दो चमच धनिया और जीरे का पौडर डालेंगे साथी हम इसमें स्वादन सा नमक डालेंगे मसाला हमें थोड़ी अच्छे से डालने हैं क्योंकि बिना लेसुन प्याज वाली सब्जी है फ्रेंड तो आप इसमें थोड़ी मसाला जादा ही डालें पीसे हुई ताकि हमारी सब्जी थोड़ी थीक आप गाड़ी बने तभी ये खाने में अच्छी लगीगी आप देख सकते हैं मसाले से हमारा तेल भी सिप्रेट हो रहा है पर हमें अभी मसालों का अच्छी तरह से भूनना है मसालों को हमें ढख कर कभर कर देंगे और गयस का फ्लेम हमें आप पर मीडियम ही रखना है ताकि जो हमारा मसाला है वो जलेना इसे चलाती है इना हमारी सब्सक्राइब अशंच को दिला तकि हमारा मसाला की बुषी ठिलाव मदी धुल साथ देख सकते हैं मसाला हमारा बोन चुका है मसालो को बोनने में हमें 5 मेट निट अभिजा मिनट लगा है आपट चलिए हम सारी सब्छी ओंप डाल देते हैं इन्हें हमें अच्छी तरह से मसालो की साहट मिलाते हुवे नो बोन लेना ए और ुप धक्कन से हम कभर कर देंगे, बीच में धक्कन हाट आती हमें इसे चलाते रहना है, देख सकते हैं, सब्जी हमारी दिखने में कितनी तेस्टी लग रहे हैं, आप चाहें तो फ्रेंड इसे इस तरह से सुखा भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसे थोड़ी हलका पानी डालकर गाड हो ठीक बनाएंगे, देख सकते हैं, सब्जी हमारी अच्छी तरह से भून गई है, हम आलू को हलका हलका यहां पर मैस कर देंगे, कडची के मदद से, इससे हमारी सब्जी है, गाड़ी बनीगी, तब ही सब्जी खाने में अच्छी लगेगी, देख सकते हैं, तो चले अब ह हम इसमें थोड़ा से पानी याट कर देते हैं, पानी को हम अच्छी तरह से सब्जी के साथ मिला लेना है, अब हम इसे अच्छी तरह से 4-5 मिनिट ले उबाल लेना है, देख सकते हैं, सब्जी में हमारी उबालाने लगी है, हम इसे थोड़ी और उबालेंगे, सब्जी को ह पूड़ी रोटी चावल के साथ ट्राई कर सकते हैं खाने में बहुत स्वादिश्ट होती है तो देख सकते हैं सब्जी हमारी बनकर बिल्कुर रेडी हो गई